Hello everyone and welcome back to our YouTube channel. आज का वीडियो लेक्चर वर्ब के सेकंड वीडियो लेक्चर है। वर्ब के फर्स्ट वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया है वर्ब क्या है और वर्ब के एक ब्रॉड कैटेगराइजेशन को हमने समझा था, जिसमें हमने main verb, helping verb, transitive verb, intransitive verb, regular, irregular, stative, dynamic, helping, modal auxiliaries, बहुत सारे वर्ब को एक कंप्लीट क्लासिफिकेशंस के थ्रू समझा था। इस वीडियो लेक्चर में हम सारे वर्ब को एक एक करके डिटेल में कवर करने की कोशिश करेंगे। चूँकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है वर्ब, इसे अच्छे से बगैर समझे आप English को अच्छे से समझ नहीं पाएंगे, इसीलिए इस वीडियो लेक्चर में हम transitive verb, Intransitive verb को कवर करेंगे। तो अगर आप वर्ब के फर्स्ट वीडियो लेक्चर को मिस किए हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां जाके वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, अगर आप English सीखने को लेके वाकई सीरियस है तो, क्योंकि मैं बता दूं हमारा मकसद बेहद ही आसान है, English के टॉपिक्स को सिंपल वे में सिंपली आप तक पहुंचाना, ताकि आपके लिए हो आसान English. तो टॉपिक को शुरू करने से पहले चलिए जल्दी से जान लेते हैं कि वर्ब होते क्या हैं। Verb denotes an action और स्टेट ऑफ बीइंग। कहने का मतलब है कि वर्ब से किसी काम का होने का या किसी स्थिति का बोध होता है। एग्जाम्पल से हम समझते हैं। अगर मैं कहूँ I am going to school, यहाँ गोइंग से किसी काम का होने का बोध हो रहा है, मतलब मैं स्कूल जा रहा हूँ, यहाँ काम जाने का बोध करा रहा है, इससे काम हो रहा पता चल रहा है इस Sentence में। लेकिन अगर मैं कहूँ I am a boy, इस Sentence में किसी काम का होने का बोध नहीं हो रहा है, बल्कि इस Sentence में कि मैं एक लड़का हूँ, इस चीज़ का स्थिति का पता चल रहा है कि मैं वर्तमान समय में एक लड़का हूँ, एम से स्थिति का बोध हो रहा है। तो ये डिफरेंस है एक्शन और स्थिति में, इसे वर्ब कहते हैं। तो चलिए आज का इस टॉपिक शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं transitive verb क्या होते हैं। Transitive verb always takes और demands an object to complete the meaning of a sentence. कहने का मतलब है transitive verb हमेशा अपने साथ एक ऑब्जेक्ट लेता है या फिर हमेशा एक ऑब्जेक्ट का डिमांड करता है किसी भी Sentence में उसके मीनिंग को पूरा करने के लिए। सिंपल में अगर मैं एक एग्जाम्पल लूँ कि bring me a cup of tea, यहाँ अगर मैं Tea को हटा देता हूँ जो कि एक ऑब्जेक्ट पार्ट है, तो यहाँ सिर्फ ब्रिंग होता है और ब्रिंग का मतलब होता है लाना।
Me a cup of tea.
लाना तो लाने से बिल्कुल पूरा कंप्लीट मीनिंग हमें समझ नहीं आ रहा है क्या लाना है, तो इसीलिए इस वर्ब को एक ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होती है अपने पूरे मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए, और इसीलिए यहाँ a cup of tea, a cup of coffee आप बोलते हैं। तो पूरा मीनिंग यहाँ समझ आता है कि मेरे लिए एक कप कॉफ़ी या टी लाओ। कुछ transitive verb का लिस्ट आप देख सकते हैं, give, buy, make, sell, take, show, Offer, leave, wish, lend, cost etcetera. इन सारे वर्ब्स के बाद Sentence में हमेशा एक ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है Sentence के मीनिंग को पूरा करने के लिए। चलिए देखते हैं transitive verb को कुछ Examples के साथ। My friend buys a bicycle, मेरा दोस्त एक साइकिल खरीदता है। यहाँ बाय एक transitive verb है क्योंकि इसके बाद आने वाला है बाईसाइकिल जो कि एक ऑब्जेक्ट है, बेहद ही ज़रूरी है इस Sentence में पूरे मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि अगर मैं अ साइकिल को हटा देते हैं तो हमारे पास बढ़ता है my friend buys, मेरा दोस्त खरीदता है। क्या खरीदता है ये बिल्कुल पता नहीं है, मीनिंग अधूरा है। इसीलिए इस मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए हमें साइकिल ऐड करना होता है वर्ब के लास्ट में, तब जाके इसका मीनिंग पूरा कंप्लीट हो पाता है और हम समझ पाते हैं कि इस पूरे Sentence का मीनिंग है कि मेरा दोस्त एक साइकिल खरीदता है, और तब जाके ये मीनिंग कंप्लीट होता है। इसीलिए बाय यहाँ एक transitive verb है। नेक्स्ट Sentence है he sold his old car. Again यहाँ सेल का we to sold एक transitive verb के रूप में प्रयोग हुआ है क्योंकि उसके बाद आने वाला ऑब्जेक्ट कार के बिना ये Sentence अधूरा है। अगर मैं ऑब्जेक्टिव पार्ट्स को हटा लूँ his old car को, तो ही सोल्ड उसने बेचा, क्या बेचा बिल्कुल अधूरा मीनिंग है, इसीलिए his old car पूरे ऑब्जेक्ट पार्ट को लास्ट में ऐड करना है तभी इसका पूरा मीनिंग कंप्लीट हो पाता है। इसलिए सोल्ड भी यहाँ एक transitive verb है। नेक्स्ट Sentence है the company has offered me a job, company ने मुझे एक जॉब ऑफर किया। यहाँ ऑफर भी एक transitive verb है क्योंकि इसके बाद आने वाले ऑब्जेक्ट्स को अगर मैं हटा दूं तो हमारे पास मीनिंग बचता है कंपनी ने ऑफर किया, क्या किया, किसे किया, बिल्कुल अधूरा है मीनिंग, पूरा कंप्लीट नहीं हो पा रहा है सेंस। इसीलिए इस पूरे Sentence के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए मी अ जॉब को ऐड करना है ऑफर के बाद, तभी जाके इसका पूरा मीनिंग हम समझ पाते हैं। इस Sentence में दो ऑब्जेक्ट्स है, आप ध्यान से देखेंगे तो दो तरह के English में ऑब्जेक्ट्स होते हैं, एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, दूसरा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। इंसान इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होते हैं, कोई वस्तु डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होते हैं। इसलिए मी जो कि एक इंसान के लिए यूज हुआ है इस Sentence में इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, और जॉब जो कि एक वस्तु है ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है यहाँ पे। नेक्स्ट Sentence देखते हैं, लीव मी अ मैसेज, मेरे लिए एक मैसेज छोड़ो। यहाँ लीव अगेन एक transitive verb, क्योंकि लीव अकेले अगर यहाँ यूज होता है तो इसका कुछ मतलब नहीं निकल पाता। लीव छोड़ो, क्या छोड़ो, बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है। इसीलिए मी अ मैसेज अगेन यहाँ एक ऑब्जेक्टिव पार्ट्स को यूज करना है पूरे Sentence के मीनिंग को कंफर्म करने के लिए। यहाँ भी दो ऑब्जेक्ट्स हैं हमारे पास, मी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और मैसेज डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। यहाँ लीव एक इंपेरेटिव Sentence जैसा यूज हुआ है, वर्ब के साथ स्टार्ट हुआ है इस Sentence में, इसलिए। नेक्स्ट Sentence है John gave me a book on my birthday. John ने मेरे जन्मदिन पर मुझे एक किताब दिया। गेव अगेन यहाँ एक transitive verb है क्योंकि इसके तुरंत बाद दो ऑब्जेक्ट्स मी, बुक, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल हुआ है, जिसके बिना Sentence का मीनिंग बिल्कुल अधूरा होगा, इसलिए गेव भी यहाँ एक transitive verb है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर और, और वो है Intransitive verb। Intransitive verb किसे कहते हैं? Intransitive verb does not require an object to make its meaning complete. कहने का मतलब हुआ Intransitive verb एक ऐसे वर्ब्स होते हैं जिन्हें किसी Sentence में मीनिंग को पूरा करने के लिए किसी ऑब्जेक्ट्स की ज़रूरत नहीं होती है। आपके सामने कुछ Intransitive verb का लिस्ट आप देख सकते हैं। Cry, laugh, arrive, die, go, look, live, sit, sleep etcetera. ये सारे कुछ Intransitive verbs हैं जो Sentence में किसी ऑब्जेक्ट्स का डिमांड नहीं करते। इन्हें किसी Sentence में ऑब्जेक्ट्स का ज़रूरत नहीं पड़ता किसी Sentence के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए। आइए कुछ एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। The baby was crying, बच्चा रो रहा था। यहाँ पे क्राइंग एक Intransitive verb है क्योंकि इसके बाद कोई भी ऑब्जेक्ट्स देख सकते हैं आप बिल्कुल नहीं है और ये पूरा मीनिंग कंप्लीट है, इसीलिए क्राइंग यहाँ एक Intransitive verb है। दे लाफ लाउडली, वे लोग ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं। इस, ये Sentence बहुत इंटरेस्टिंग है। आप लाफ एक Intransitive verb के रूप में यहाँ यूज हुआ है और लाउडली, कई लोग लाउडली को ऑब्जेक्ट मान लेते हैं, तो यहाँ मैं बता दूं लाउडली कोई ऑब्जेक्ट नहीं है बल्कि ये कॉम्प्लीमेंट पार्ट है Sentence के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए। Sentence के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए ऑब्जेक्ट लगाते हैं हम Sentence में या फिर कॉम्प्लीमेंट लगाते हैं। तो यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं है, ये कॉम्प्लीमेंट है, तरीका बता रहा है जोर जोर से हंसने का। लाफ इसलिए यहाँ एक Intransitive verb है। किसी भी Sentence में ऑब्जेक्ट है या नहीं है इसका पता करने का सबसे अच्छा तरीका है आप उस Sentence में सवाल करें व्हाट और हुम से, क्या और किसे से। अगर इन दोनों क्वेश्चन वर्ड्स का आंसर आपको मिलता है तब आप समझें कि वो जो आंसर मिला वो वर्ड ही उस Sentence में ऑब्जेक्ट है। अगर इन दोनों क्वेश्चन वर्ड का आंसर हमें नहीं मिलता है इसका मतलब है कि उस Sentence में कोई ऑब्जेक्ट्स नहीं है। यहाँ देखिए वे लोग ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं, वे लोग ज़ोर ज़ोर से क्या हंसते हैं, किसे हंसते हैं, आंसर बिल्कुल नहीं मिल रहा है, मतलब यहाँ कोई ऑब्जेक्ट वर्ड नहीं है। तो इस तरह से लाफ एक Intransitive verb के जैसा यूज हुआ है। नेक्स्ट Sentence है ही अराइव्ड ऑन टाइम, वह समय पर पहुंचा। यहाँ अगेन अराइव एक Intransitive verb है क्योंकि इसके बाद ऑन टाइम एक कॉम्प्लीमेंट पार्ट है ना कि एक ऑब्जेक्ट, और ये पूरा मीनिंग कंप्लीट है, इसीलिए अराइव यहाँ एक Intransitive verb है। सिट डाउन, ये एक इम्पेरेटिव Sentence है।
बैठ जाओ। ये अपने आप में एक कंप्लीट Sentence है। इसके बाद किसी भी तरह का कोई ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट नहीं है, ये एक फ्रेजल वर्ब के जैसा यूज हुआ है यहाँ पे, इसलिए सिट अगेन हमारे पास एक Intransitive verb है। You will not go anywhere, तुम कहीं नहीं जाओगे। यहाँ अगेन गो एक Intransitive verb है और एनीवेयर कॉम्प्लीमेंट पार्ट है इस Sentence को पूरा कंप्लीट करने के लिए, यहाँ कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। तो ये थे हमारे transitive और Intransitive verb में डिफरेंस। मैं फिर से रिकैप कर दूं, transitive और Intransitive verb में बेसिक डिफरेंस ये है, transitive verb के बाद हमेशा एक ऑब्जेक्ट्स की ज़रूरत पड़ती है किसी Sentence के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए। वहीं Intransitive verb में कोई भी ऑब्जेक्ट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि यहाँ कॉम्प्लीमेंट की ज़रूरत पड़ती है किसी Sentence के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए। तो ये थे basic difference with object transitive verb, without object intransitive verb. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसे ही यूज़फुल और इम्पॉर्टेंट वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी हमारी मुलाकात होगी एक नए वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।